है हेलो वर्कम डू कमिस्ट्री अंट्रो सो इस वीडियो में बात करेंगे उस क्वेश्चन के आंसर की जो हम लोग ने प्रिविस वीडियो में छोड़ा था और क्वेश्चन यह था हम यह समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कि किस तरीके से मैं मेरी पॉपुलेशन का जो रेश्यू है यह जो मैं कहूँ पॉपुलेशन का जो डेंसिटी है वो लोवर स्टेट में ज़्यादा रख सकूँ और हाईयर स्टेट में कम रख सकूँ इसका रीजन यह था कि मुझे कहीं ना कहीं एक स्टिडी अनेमार सिगनल चाहिए मुझे एक continuous NMR स सकता है जिसको अल्फा कहा जाता है या तो वह हाईयर इनर्जी स्टेट में रह सकता है जिसको बीटा कहा जाता है नगियोज नूज है वो आपने आपको अरेंज करते हैं इन now the problem is कि वहाँ पर थोड़े से nucleus access होते हैं आपके lower energy level में for an example अगर मेरे पास 10 nuclei है तो 10 में से जो मेरे 6 nuclei होंगे this will be 1, 2, 3, 4, 5, 6, my 6 nuclei will be in low energy state and my 4 nuclei will be in higher energy state इसका मतलब मेरे lower energy state में जो number of molecules है या जो number of nuclei है वो थोड़े excess में होते हैं और जो higher energy state में है जो मेरे number of nuclei है वो थोड़े से कम होते हैं and this is at room temperature और हम लोगों ने इसको देखा था इसको study करने के लिए हमने Boltzman distribution law का use किया था इसमें हम लोगों ने देखा था that was n1 divided by n0 का जो फॉर्मल लिख क्या रहा that was e raised to minus e divided by let us say e e लिख सकते है या delta e लिख सकते है that is delta e divided by kb that is Boltzman distribution constant multiplied by t तो हमने इसके बारे में previous वीडियो में देखा था और हमने देखा था कि अगर मुझे population को if i want to increase the population in the ground level so मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे operating frequency को बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि जैसे जैसे operating frequency बढ़ेगा वैसे वैसे delta e का value बढ़ेगा जैसे जैसे delta e का value बढ़ेगा यह difference बढ़ेगा जैसे जैसे difference बढ़ेगा अगर मैं lower energy state में लेके भी आ जाता हूं मालो मैंने बहुत सारे nuclei को lower energy state में लेके आया मैंने population का अच्छा खासा inversion कर दिया I mean to say मेरे अब जो nuclei है let us say मेरे ground level पर 8 nuclei है so I have got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 मेरे पास 8 nuclei है जो यहां पर है और मेरे पास सरफ 2 nuclei है जो मेरे higher energy level पर है क्योंकि मैंने क्या बढ़ा दिया मैंने delta e का value बढ़ा दिया जैसे जैसे मैंने delta e का value बढ़ाया मेरे population का inversion हो गया मेरा population lower energy level पर ज्यादा हो गया तो मैं कह सकता हूँ जो मेरा ratio है वो 8 is to 2 का मेरा ratio है यह alpha state है यह beta state है अब आप यहां पर radio frequency डालोगे आपके पास यहां पर आपके जो nuclei है वो most of the nuclei are aligned with the field ठीक है आपके पास 8 nuclei with the field aligned हो गए और सिरफ 2 nuclei है जो अभी भी against the field खड़े हुए है ठीक है तो 8 nuclei जो है वो with the field है और 2 nuclei against the field है इससे होता क्या है इससे सिर्फ फरक किये पढ़ाएगा कि आप जैसे इसके ओपर radiation डालना स्टार्ट करोगे electromagnetic radiation जो की radio wave frequency का होगा that is radio wave ठीक है radio wave frequency का जब आप इसके ओपर radiation डालोगे lower energy state के जो molecules है वो absorption करेंगे और higher energy state में चले जाएंगे जैसे मानलो पहला वाला मेरा जो molecule है उसका जो condition आ जाती है जहां पे आपके number of nuclei in lower energy state is exactly equal to number of nuclei in higher energy state, हम उसको कहते है कि NMR में saturation आ गया है, so इस word को ध्यान से याद रखना, इस word को कहा जाता है saturation, ठीक है, तो उस case में होता क्या है, जब आपके पास saturation आ जाता है, तब आपका absorption होना बंद हो जाता है, क्योंकि according to spectroscopy phenomenon से, according to spectroscopy rules, अब में इसके detail में नहीं जाऊंगा, but rule यह कहता है कि जब आपके पास equal population होती है, when you have got equal amount of molecules in lower as well as in higher energy state, there is no net absorption of radiation, अब अगर absorption ही नहीं होगा, तो don't you feel में को signal नहीं आएगा, तो करना यह है, actually यहाँ पर भी आप देखो तो क्या हो गया, यहाँ पर दो molecules थे, यहाँ से तीन molecules अब higher energy state में चले गए है, absorption करने के बाद, अब मेरे पास number of molecule in higher energy state कितना हो गया है, 5, और lower energy state में भी कितना हो गया है, 5, अब मुझे करना गया है कि इसके बाद, मेरा आप अगर ratio देखो, that is N1 divided by N0, N1 divided by N0 का value कितना आ गया, exactly 1, जब यह वाला value आ जाता है, तब हम कहते हैं कि मेरे NMR में क्या आ गया है, saturation आ गया है, तो मुझे परना यह है कि NMR में saturation नहीं आना चाहिए, क्योंकिकर NMR में saturation आ गया तो आपका उसका power increase कर दिया, delta operating frequency increase किया, आपने रख दिया, जाएसे ही आपने radiation डालना start किया, within a fraction of second, within fraction of second, आपके 8 molecule जो कि lower energy state में थे, जो कि with the field थे, उसमें से 3 molecule energy absorb करेंगे, और absorb करके against the field जाके खड़े हो जाएंगे, आप्टर few milliseconds, और within a few seconds, कुछ seconds के अंदर अंदर ही आपका signal बंद हो जाएगा, reason क्या है कि मेरा population क्या आ गया, equal आ गया, तो मैं कह सकता हूं कि मेरा, जो population ratio है, वो exactly कितना हो गया है, one, now अगर आपको continuous signal रखना है, if you want the signal to be continuous, तो वैं संपल सा फंडा है कि lower energy level पे molecule continuously जादा रहने चाहिए, with the reference to higher energy state, मैं यूं कह सकता हूं कि अगर यहां पहले 8 थे, और फिर उपर जाने के बाद उस समय 2 थे, this was the condition, 2 by 8 का ratio था, अगर आप इस पे छोड़ दोगे, radiation डालोगे, तोड़ी जर के बाद 5 by 5 का ratio हो जाएगा, it will be 5 divided by 5, but आपको नीचे का ratio हमेशा जादा रखना चाहिए, so that you can get a continuous signal, तो यह possible हो सकता है, because of two phenomenons, there are basically two phenomenons which are useful in explaining this continuous signal in NMR, one of them will be, and these two phenomenons are broadly called as relaxation process, तो आप इनको relaxation process कहते हो, relaxation process, now relaxation process are basically of, what basically do you mean by a relaxation process, now relaxation process basically, मतलब यह होता है, कि अगर आपके पास एक population inversion है, और population मानलो, आपके पास नीचे की तरफ जो है, वो 8 molecules हैं, और उपर की तरफ आपके पास सुरफ 2 molecules है, तो अगर मेरा एक molecule lower energy state से higher energy state में जाता है, if there is an upward transition, there has to be a downward transition, so that the molecule remains, इसको हम equilibrium की बास्ता में बोलने न, rate of forward reaction will be equal to rate of backward reaction, तो कुछ ऐसा ही यहाँ पर होना चाहिए, कि अगर मेरा nucleus lower energy level से, एक nucleus higher energy level पे जाता है, due to absorption, तो वहाँ का एक nuclei lower energy state पे आना चाहिए, ताकि वो उसको replace कर सके, so there has to be a downward fall of a nuclei from higher energy level towards lower energy level, now the problem is, it has to be very spontaneous, यह बहुत spontaneous होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, कि मेरा nuclei absorb पर के ऊपर चला गया, पहला चला गया, फिर दूसरा चला गया, फिर तीसरा चला गया, और उसके बाद ऊपर से कोई एक बंदा नीचे आ रहा है, relaxation process should be very spontaneous, प्योंकि जितना spontaneous वो relaxation process होगा, उतना जादा या उतने जल्दी, मेरा जो nuclei है, जो lower energy level पे है, उसका population maintain रहेगा, now there is one problem, the problem is, कि अगर कोई चीज higher energy level से, lower energy level पे आती है, we have studied something called as photochemistry, now photochemistry मुझे suggest यह करता है, कि जब भी कोई चीज singlet state से, जब वो वापस से एक lower singlet state पे आती है, या triplet state से, जब lower triplet state पे आती है, there is the emission of radiation, वहाँ पे radiation emit होता, जिसको fluorescence या हम phosphorescence कहते हैं, तो same funda यहाँ पर भी apply हो सकता है, कि अगर मेरा एक nucleus higher energy level से, lower energy level पे आएगा, so let me rub this out over here, I'm rubbing this out, so अगर मेरा एक nucleus higher energy level से, जब lower energy level पे आएगा, let me say, वो lower energy level पे आ रहा है, तो obviously उसको radiation emit करना चाहिए, तो radiation आना चाहिए, it should be a radiation का emission, but actually, यहाँ पे radiation का emission नहीं होता है, जबकि होना चाहिए, इसका simple reason यह है, कि radiation, जिसको हम कह सकते हैं कि जो emission मेरा होगा, वो radiation वाला emission होगा, कि radiation less emission होगा, वो डिपेंड करता है कि frequency कितना था, like at what frequency the absorption took place, so I can say that the probability, probability of radiation, of radiation relaxation, ठीक है, of radiation relaxation, will be directly proportional to the frequency का cube, it's the cube of frequency पे वो डिपेंड करता है, so in directly मैं कह सकता हूँ, वो डिपेंड करता है frequency पे, तो जितना ज़्यादा frequency का absorption हुआ होगा, उतना ज़्यादा chances है कि जब वो higher energy level से lower energy state पे आएगा, तो वो radiation emit करेगा, for example, अगर मान लो, यहाँ पे radio wave spectrum में absorption ना होके, अगर वो UV में हुआ होता, या X-ray में हुआ होता, या gamma ray में हुआ होता, जहाँ पर आपके पास आपके जो radiation का absorption जो हुआ है, उस radiation का frequency बहुत high होता है, तो अगर absorption करने वाली radiation का frequency high था, और अगर मैं absorption करके low energy से high energy state पे गया हूँ, तो chances हैं कि जब मैं high energy state से low energy state में आऊँगा, तो मैं जो emit करने वाला हूँ, वो भी radiation ही होगा, बड अगर मैं जिस radiation को absorb करके lower energy state से higher energy state पे गया हूँ, अगर वो radiation का frequency कम है, तो मैं जब higher energy state से lower energy state पे आऊँगा, तब मैं radiation emit करूँगा इसका chances बहुत कम है तो यह कहना कि वहाँ पे radiation वाला relaxation process होगा यह बड़ा difficult है तो हम लोग यहाँ पे कहते हैं कि यहाँ radiation वाला relaxation process नहीं होता है यहाँ पे क्या उसा relaxation process होता है इसको तर्मल relaxation कह सकते हैं कि अब जब तुम higher energy level से lower energy level पे आओगे you know heat has got various form energy has got various form energy can be in the form of heat energy can be in the form of radiation तो यहाँ पे radiation के form में ना आके वो इसके form में बाहर निकलेगा it will be in the form of heat आयोप आपको समझ में आया तो अब अगर मेरा एक nucleus lower energy level पे है और अगर वो higher energy level पे against the field चला गया है और अब अगर उसको relaxation करके वापस आना है like from higher energy level अगर उसको lower energy level पे आना है तो जो high amount of energy उसके पास थी वो उसको emit करने की कोशिश करेगा पर जब वो emit करेगा तो वो photon या electromagnetic radiation के form में नहीं emit करेगा it will be emitted in the form of heat और इसको कहते है radiation less emission इसको आप जब फोटो केमिस्ट्री पढ़ोगे ना तो आप इसको फोटो केमिस्ट्री में भी देखोगे कि फोटो केमिस्ट्री में भी we have got two types of radiation one radiation will be called as radiation का emission जिसमें fluorosense और phosphorosense होता है and one of the emission is radiation less emission जिसमें तरफ thermal relaxation होता आपका जो energy है वो thermal energy के form में बाहर निकल जाता है और आप higher energy level से lower energy level पे आजाते है now the same phenomenon occurs over here तो मैं कह सकता हूँ कि यहां पे जो thermal relaxation होगा या मैं कह सकता हूँ यहां पे जो radiation less radiation radiation less relaxation जो होगा वो दो category में divided है जो पहली category में divided है उस category को कहा जाता है spin spin latize relaxation और दूसरी category को कहा जाता है spin spin relaxation ठीक है यह दो relaxation होते हैं now spin latize relaxation को longitudinal longitudinal relaxation भी कहा जाता है और इसको transverse relaxation भी कहा जाता है now एक और चीज़ पे जान से सुनना अगर मेरा एक molecule lower energy state से higher energy state में जाके जब वो वापस से lower energy state में आता है the amount of time वो high energy state में spend करता है उसको हम लोग कहते हैं कि वो कितनी देर तक वहाँ पे था और कितना time उसको लगता है higher energy state से lower energy state में आने के लिए उसको relaxation time कहा जाता है और अगर वो spin latise relaxation है तो हम लोग उसको लिखेंगे T1 के साथ और अगर वो spin spin relaxation है तो हम उसको लिखेंगे T2 के साथ now question यह उड़ता है कि spin latise relaxation क्या होता है और question यह उड़ता है कि spin spin relaxation क्या होता है चलो समझने की कोशिश करते है इसको तो start करते हैं सबसे पहले relaxation के साथ जिसको कहा जाता है spin latise relaxation या जिसको कहा जाता है longitudinal relaxation now देखो जब हम एक sample लेते हैं what we get something is called as a lattice. So, यह तो spin lattice relaxation का नाम है. यह वही से आता है कि traditional यह जो पहले के लोग होते थे, जब NMR करते थे, they used to do it on solid sample. और जब वो solid sample पर करते थे, तो हम उसको क्या बोलते थे, lattice बोलते थे. तो यह कही ना-कही नाम वहाँ से आ रहा. Now, what basically do you mean by spin lattice relaxation? तो suppose करो, you have got many nuclei, आपके पास यहाँ पर बहुत सारे nuclei हैं, और बहुत सारे nuclei में से बहुत सारे nuclei ऐसे भी हैं, जो शायद lower energy state में with the field हैं. Let me say, यहाँ पर मेरे पास north pole है और यहाँ पर मेरे पास south pole है, and there are few nuclei which are against the field, क्योंकि वहाँ पर population जो है, वो lower energy state में जादा होनी चाहिए, and higher energy state में काम होनी चाहिए, and higher energy state में काम होनी चाहिए. Now suppose करो, यहाँ से मेरा एक nuclei energy absorb करता, energy absorb करने के बाद, let us say, अगर वो higher energy state में चला जाता है, तो population में जो difference है, वो change हो गया है. क्योंकि अब मेरे higher energy state में molecules जादा हो गया है, और lower energy state में मेरे nuclei काम हो गया है, so यहाँ पर होना क्या चाहिए, यहाँ पर relaxation process होना चाहिए, अगर relaxation process नहीं होगा, तो I will not be getting an NMR signal. तो होता क्या है कि जब आपके पास samples होते हैं, you have got so many samples, it's a crowd, बहुत जादा mass होता है, उस sample के अंदर, you have got millions and millions of nuclei over there. Now molecules, whenever they are present in a sample, ऐसा नहीं होता है कि molecules जो होंगे, वो stationary खड़े होते हैं. We all know कि solid state में भी कहीना कहीन में vibration होता है, अगर वो liquid state में हैं तो यह vibration बहुत जादा होगा, there will be an vibration or oscillation of a molecule, as well as there will be rotational motion of a molecule, हम लोग ने rotational, vibrational spectroscopy पढ़िया है, अगर वो gaseous state में है, फिर तो बात ही बहुत अलग है, वहाँ पर तो vibrational और rotational spectra, जो motion होगा, वो बहुत जादा होगा. तो मानो, अगर मेरे पास एक nuclei यहाँ पर है, और यह nuclei अब higher energy state में है, और यह nuclei है, वहाँ पर precision कर रहा है, उसका precision करने का कुछ तो frequency है, और मैं उसके precisional frequency को omega note के साथ denote करता हूँ. omega note का मतलब हुदा precisional frequency and we all have studied what do you mean by basically precisional frequency. अब problem यह है कि मेरे पास बाजू में, मेरे पास side side में और भी बहुत सारे nuclei हैं, वो nuclei वहाँ पर में भी vibrational motion कर रहे होंगे, वो ऐसे ऐसे zigzag motion में घूम रहे होंगे, like they are not stationary at a place, they are doing precision, वो भी precision कर रहे हैं, यहाँ पर present हर nuclei precision कर रहा है, every nuclei is doing a precision, the only difference is along with the precision, they all are doing vibrational as well as rotational motion. Now, whenever they are doing a vibrational and a rotational motion, the frequency of vibrational motion or rotational motion when matches with the larmer frequency, which is also called as frequency of precision, अगर वो larmer frequency के साथ match हो जाती है, यानि जिस speed के साथ मेरा nucleus precision कर रहा है, अगर उसका frequency और मेरे side में, अगर एक nuclei है, doesn't matter वो nuclei higher energy level पे है कि वो nuclei lower energy level पे, यानि वो alpha state में है कि beta state में, अगर मेरे side में एक nuclei है और अगर वो vibration कर रहा है, उसके vibration या rotation करने का frequency, if matches with the precisional frequency of me, myself, उस समय होता क्या है, उस समय मैं अपनी energy को उसको transfer करूंगा, and I will transfer back to the lower energy state, और उसका rotational और vibrational level का energy का level बढ़ जाएगा, मतरा जो मेरा nucleus यहाँ पर है, वो अपना energy, मान लेते हैं कि यह जो nuclei यहाँ पे है, इसका vibrational frequency, जो है vibration oscillational frequency, इसके larmor frequency से match करता है, तो यह nuclei अपना energy इसको transfer करेगा, which will be a thermal energy transfer, और यह मेरा nuclei जो है, अब उसके बाद कहाँ चले जाएगा, यह फिर से मेरा lower energy state पे आ जाएगा, so don't you feel इस से होता क्या है, इस से होता यह है कि मेरा lower energy state का population जो की axis में था, वो maintain हो जाएगा, तो जब मेरा molecule absorb करके higher energy state में जाता है, against the field जाके खड़ा होगा, और वहाँ पे जाके वो precision कर रहा होगा, उसके lattice में आसपास के molecule will be doing vibrational motion और rotational motion, तो वो अपना energy उनको transfer करेगा, जिस से उनका rotational और vibrational level बढ़ जाएगा, और वो खुद, relax होके वापस से कहाँ चला जाएगा, with the field चला जाएगा, और magnetic field के साथ align हो जाएगा, now this phenomenon, या this relaxation, will be called as spin lattice relaxation, as I said already name यहाँ से आया कि पहले कि जो लोग होते थे, वो solid state पे samples पे काम करते थे, now there's a catchy point over here, अगर solid state का sample है, तो वहाँ पे vibration करने वाला जो frequency होता है, we all know कि solid state में vibrational motions are restricted, whereas आप अगर liquid state में देखोगे, तो vibrational motions अच्छे खासे होते हैं, तो solid state में relax होके वो वापस से ground state पे आएगा, इसमें बहुत time लग जाता है, like frequency match होगा, नहीं होगा, maybe क्योंकि बहुत slow vibration हो रहा होता है, तो मैं कहा सकता हूँ कि अगर solid state में वो है, तो solid state में उसका time period होगा, relaxation का वो थोड़ा सा high होता है, since वहाँ solid state में time period वहाँ बहुत high होता है, इसलिए हम लोग कहते हैं कि relaxation is quite slow, ठीक है, वहाँ काफी slow होती है, whereas आप अगर liquid state में देखोगे, तो liquid state में vibrations are quite high, मालग, वहाँ पे vibrations बहुत ज़्यादा होते हैं, अच्छी खासी frequency में, अब देखो एक और सीज में आपको बताता हूँ, अगर मैं एक nuclei हूँ हूँ जो against the field खड़ा हूँ, और मेरे आसपास में energy transfer कर दूँ, तो ऐसा नहीं होगा, कि मैं high energy पे गया, oh wow, energy ले लो, I'm in ground state, it do take some sort of time, इसको थोड़ा सा time लगता है, अगर यह liquid state में है, तो time कम लगेगा, यानि मैं कह सकता हूँ कि liquid state में relaxation time बहुत ही कम होता है, यानि फटाक से relaxation process होता है, what अगर gaseous state में हो, तो याद रखना, जैसे ही amplitude भढ़ जाता है, vibration करने का, when the amplitude of vibration increases again, their time period will again increase, the reason क्या है, reason ही हो जाता है, कि अगर बहुत जादा molecule को अपने freedom दे दिया है, तो molecule बहुत जादा frequency के साथ, अगर vibrate कर रहा होगा, तो probability बहुत कम होती है, कि मेरी frequency के साथ, उसका resonance होगा, क्योंकि then I will be getting a broad spectrum, अब समझने की कोशिश करो, अगर solid state में है, तो molecule जो होगा, वो कम frequency के साथ vibrate करेगा, तब भी problem है, problem तब ही है कि मेरे साथ वो match नहीं होगा, अगर liquid state में है, तो perfect है, क्योंकि liquid state में, ना बहुत जादा frequency से vibrate करेगा, या oscillate करेगा, ना बहुत कम frequency, पर अगर gaseous state में है, तो I will be seeing molecules are vibrating with different, different, क्योंकि आप उनके पास freedom है, freedom किसी इसका है, वो किसी भी frequency के साथ oscillate या rotational motion कर सकते हैं, आपको समझ में आ रहा है, so this will again create a problem for me, so the best condition for recording an NMR signal according to me, would be in liquid state, जहां पर आपका relaxation time होगा, वो काफी उतना होगा, जितना हमको उसका चाहिए, solid state में relaxation time high होगा, gaseous state में फिर से relaxation time जो होगा जाएगा, वो क्या होजाएगा high, it will be only in liquid state that the relaxation time will be optimum जितना हमको चाहिए था, now this is all about spin lattice relaxation now coming up to another mode of relaxation, now suppose करो, ये nuclei absorb करने के बाद absorb करने के बाद, ये higher energy state में चला जाता है, ठीक है और ये higher energy state में जाने के बाद लेड़े से, एकदम बहुत high energy के साथ, वहाँ पे, वो precision कर रहा है और उसके side में एक ऐसा nuclei है, जो शायद lower energy state में है और वो lower energy state में रहके precision कर रहा है, अब हो ये सकता है कि इन दोनों का आपस में interaction हो सकता है, और ये अपना energy उसको transfer कर देगा, और खुद कौन से state में चला जाएगा, ये खुद जाला जाएगा lower energy state में, और इस वाले बंदे को किसमें भेज़ देगा, इसको भेज़ देगा higher energy state में, इस phenomenon में होता ये है कि population पे एससे change नहीं आता, there's no net change in the population, क्योंकि पहले इतना था उतना ही बाद में, बस यहां पे होता क्या है कि higher energy spin वाला molecule अगर अपने आसपास किसी lower spin वाले को देखता है, तो अपना energy transfer उसको करता है, transfer करने के बाद खुद lower पे चला जाता है, सामने वाले को higher पे भेज़े, इसलिए इसका नाम रखा जाता है spin-spin relaxation, बना one spin is getting relaxed and the other spin is getting excited spin-spin relaxation से population के ratio को maintain करने में as such कोई effect नहीं आता बदा हम इससे यह कह सकते हैं कि आपका जो relaxation time है मेरे nucleus का वो कम हो जाता है, प्रिकि जैसे ही मैं high energy state में खड़ा हूँ, I have got two options, या तो मैं मेरा energy ऐसे nucleus को दे देता हूँ, जिसका vibrational or rotation करने का frequency मुझसे match हो, या फिर I have got second option, मैं मेरे बाजू में ऐसे nuclei को देखता हूँ, जो शार्ड lower energy spin में है he is with the nuclei, मैं अपना energy उसको दे दूँगा और मैं with the field हो जाऊँगा and he will be against the field, now this is one probability, the other probability is I will search for a nuclei जो vibrational motion कर रहा होगा या rotational motion कर रहा होगा जिसका frequency मेरे larmor frequency से match होगा, now I have got two options, तो अगर मान लो मुझे ऐसा कोई nuclei नहीं मिलता है, जो मेरे साथ उसका vibrational rotational frequency मैच हो, तो I have got second option, मैं इसको transfer करके चले जाऊँगा इससे होता क्या है, इससे मेरा higher energy state में रहने का time कम हो जाता है और जिसकी वज़े से I will be transferring back again to the lower energy state and the NMR signal will be continuous मुझे उमीद है इस वीडियो से आपको relaxation process समझ में आया and what exactly is the need for relaxation process, the mathematical part regarding longitudinal and transverse I am not taking it in this video, probably we will be saying it later on in some other video, जहाँपे मैं complete mathematical treatment दूँँगा इस पूरे फिनोमिनों को so we will meet in the next video thank you and do take care of yourself